Under the topic of consumer behavior, we are going to cover law of diminishing marginal utility. Law of diminishing marginal utility से पहले अगर हम देखें तो मार्जिनल यूटिलिटी के बारे में हमने पहले भी पढ़ा था। वो ये है कि utility attained for one additional unit of consumption that will be called marginal utility. और हमारी कंज्यूमर थ्योरी कहती है कि marginal utility of any consumer it will be declining and decreasing over the time of consumption. इस लॉ को अगर हम देखें तो इसके हमारे पास जो बेसिकली कुछ ऑस्पेक्ट्स, जो मेन फीचर्स हैं वो हमारे पास है कि पहला जो कंज्यूमर जैसे जैसे अपनी कंजम्पशन को बढ़ाता चला जाता है किसी एक कमोडिटी के लिए, तो उसकी उसके लिए नेचुरली है कि वो तलब पहले से कुछ कम होती चली जाती है। हो सकता तलब ना कम हो रही हो, लेकिन keeping in view the scarce resources, चूँकि उसको सब्सटीट्यूशन करनी होती है तो इसका मतलब है चूँकि वो बजट को शिफ्ट कर रहा होता है जो उसने एलोकेट किया होता है कुछ दूसरी अशिया के लिए, और अब उसको वहाँ से शिफ्ट करके इसकी तरफ लाना होगा, तो उसको हर नया यूनिट लेने के लिए, नई कमोडिटी लेने के लिए पहले से अगर हम उसको देखें तो वो रिड्यूस होगा फॉर ईच एडिशनल यूनिट। और जो कंज्यूमर की प्रेफरेंस जो है अगर हम देखें तो टाइम के हवाले से सुबह, दोपहर, शाम तीनों वक्त में बदल सकती है, आज कल में बदल सकती है, मौसम के हवाले से हम देखें तो वो बदल सकती है। तो ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो due to various other factors जो है वो अगर हम देखें तो चेंज होती है। अब अगर हम एक देखें तो कंज्यूमर की वांट्स के लिए हमारे पास या उसकी तलब के लिए एक आस्पेक्ट है कि दैट इज़ ऑलवेज इनसेशिएबल। वो कभी भी मुकम्मल तौर पे उसको अगर हम समझें कि वो उसको मुकम्मल तस्कीन कभी भी नहीं मिलती, वो हमेशा और की तलब में रहेगा। हाँ, ये मुमकिन है कि वो वैसे थ्रू आउट यही कंडीशन हो, लेकिन फॉर दैट पर्टिकुलर लेवल पे अगर हम देखें तो जो वांट्स हैं वो कुछ लम्हे के लिए शायद हम उसको सेटिस्फाई कर सकें। किसी ने अगर किसी टाइम पे ख्वाहिश की है कि उसने पिज़्ज़ा खाना है, उसने आइसक्रीम का कप लेना है, उसने पानी का गिलास पीना है, ये उसकी कंजम्पशन है, या एक कापी ख़रीदनी है, या उसने एक कपड़ों का जोड़ा लेना है या जूतों का, तो वो वक्ती तौर पे जिस टाइम वो लेता है उस वक्त के उस लम्हे में उसकी उस शय की तलब, उसकी डिमांड कंप्लीट हो जाती है। लेकिन हो सकता है अगले घंटे में, अगले ही दिन उसकी चीज़ किसी और के लिए तलब बढ़ जाए। तो अगर हम इसको ओवरऑल कहें तो हम कहते हैं कि किसी भी कमोडिटी के लिए कंज्यूमर की जो यूटिलिटी है वो कभी भी सेटिस्फाइड नहीं होती मुकम्मल। और पर्टिकुलर टाइम पे जिसका हमने पहले भी जिक्र किया है, जो कंज्यूमर जो है अगर हम उसकी एक अजम्पशन लें कि उस लम्हे में वो जितना चाहे उस शय को परचेज कर सकता है या कंज्यूम कर सकता है, प्रोवाइडेड द बजट लिमिट।
और जो प्रेफरेंसेस हैं वो उसके लिए जो भी the more of that product वो जो भी ले, लेता जाएगा वो नेक्स्ट से नेक्स्ट पॉइंट पे उसके लिए कम प्रेफरेंस शो करेगा। तो ये पांच फीचर्स मिलके हमारे इस लॉ को फ्रेम करते हैं। हम चाहे मैथमेटिक्स में काम कर रहे हों, स्टैटिस्टिक्स में, साइंस के किसी और शोबे में, तो कोई भी अगर आप देखें तो साइंटिस्ट हमेशा सिंपलेस्ट मॉडल से चलता है जिसमें वो मैक्सिमम रेस्ट्रिक्शंस रख के और फिर उसके बाद एक आइडियल सिचुएशन क्रिएट करके और फिर ऑनवर्ड उसको एक्सप्लेन करता है। और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो चूंकि इकोनॉमिक्स में हमने किसी भी चीज़ को क्वांटिफाई करना होता है और क्वांटिफाई करने के बाद जब हम उसको एक्सप्लेन करते हैं तो अगर हम देखें हमने ग्राफ अगर ड्रा करना है तो हमारे पास एक्स और वाई टू डायमेंशंस हैं। तो टू डायमेंशंस के ऊपर हमने जब भी देखना है हम सिर्फ दो कमोडिटीज़ को देख सकते हैं। वो दो कमोडिटीज़ कोई भी दो कमोडिटीज़ हो सकती हैं। वो अगर हम कहें तो वो उसके लिए नाश्ते के वक्त ब्रेड और बटर भी हो सकता है, और अगर हम कहें तो वो कपड़े और जूते के दरमियान उसको डिसीजन करना है, या उसको ये भी हो सकता है कि मेरे पास वही चंद रुपए हैं तो हो सकता है कि वो कहे कि इन्हीं के साथ मैंने एक कप ऑफ आइसक्रीम ख़रीद सकता हूँ, या मैं इन्हीं पैसों से अगर मैं कहूँ तो मैं एक किताब ख़रीद सकता हूँ। तो वो इन्हीं दो कमोडिटीज़ के दरमियान उसको डिसीजन हमने जो है वो देखेंगे। और लाइफ में हो सकता है उसके बाद बहुत सी कमोडिटीज़ हों जिसको, लेकिन that matter of decision के लिए वो किसी भी दो कमोडिटीज़ के दरमियान जब भी तय करेगा, क्योंकि हमारी पॉइंट ऑफ एक्सिस पे एक चीज़ को हम एक्स एक्सिस पे लेंगे, दूसरे को हम वाई एक्सिस पे एक्सप्रेस करके हम उनके दरमियान जो भी उनका तबादला मुमकिन है उसको एक्सप्रेस करेंगे, तो वो हमेशा हमारा लॉ ऑफ Marginal Utility उससे एक्सप्रेस होगा। अब हम जिस एग्जाम्पल से ज़ाहिर कर रहे हैं उसमें हमने जो अज्यूम किया है कि हमने दो कमोडिटीज़ ली हैं, एक को एक्स एक्सिस पे ज़ाहिर कर रहे हैं, एक को वाई एक्सिस पे ज़ाहिर कर रहे हैं, और उसमें से वो कमोडिटी जो हमारी एक्स एक्सिस पर है उसकी सिर्फ प्राइस चेंज हो रही है, और यहाँ पे प्राइस उसकी बढ़ भी सकती है और कम भी हो सकती है। लेकिन इस पर्टिकुलर केस में जिसको हम एक्सप्रेस कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि उसकी प्राइस कम हो रही है, और वो किस फॉर्म में कम हो रही है कि पहले पॉइंट पे उसकी price price of X one is greater than price of X two and now that is greater than price of X three. और अगर अदर वर्ड्स कहें तो सबसे लोएस्ट प्राइस जो है वो उसकी थर्ड पॉइंट पे है। और इन तीनों प्राइसेस के रिस्पेक्टिवली जो कमोडिटीज़ उसने परचेज की हैं वो इस तरह है कि चूंकि price of X three point is lowest, तो उस वक्त उसने जो कमोडिटी है वो ज़्यादा परचेज की है as compare to X two, and that X two is greater than X one.
और जो इनकम कंज्यूमर की उसके हाथ में मौजूद है वो अगर हम यहाँ पे देखें तो that income that is price of X multiply by the commodity की quantity X then plus price of Y into Y is equal to income. इसका मतलब है जितनी इनकम है वो सिर्फ दो कमोडिटीज़ एक्स और वाई पर ही कंज्यूम हो रही है, और जिसकी हमने ग्राफ में जो एग्जांपल में हमने एक्स एक्सिस पे रखा है कि वो दो फ्रूट्स परचेज कर रहा है, एक साइड पे एप्पल और दूसरी साइड पे बनाना। इस ग्राफ में अगर हम देखें तो हमने उसी प्राइस चेंज को एक्सप्रेस किया है, तो ये उसका बेसिक ग्राफ है जो उसका बजट लाइन हम देख रहे हैं कि वो गिवन इनकम के ज़रिए मैक्सिमम अगर देखे तो वो ये अमाउंट थी एप्पल की परचेज कर सकता, और उसी इनकम में ये अमाउंट थी जिसके ज़रिए वो maximum amount of banana purchase कर सकता था। तो अगर हम यहीं पे मैं इसको लिखूँ तो हम कहेंगे कि income was equal to price of X into X plus price of Y into Y. और इस पॉइंट पे जब अगर हम कहें कि वाई की अमाउंट ज़ीरो है तो income is equal to price of X into X, और तो एक्स के यूनिट्स हमने देखने हों तो ये आएंगे income divide by price of X. तो इसी फार्मूले से अगर हम देखें तो income divide by price of Y जो है वो हमें वाई के यूनिट्स देती है। तो ये वाला जो मैक्सिमम पॉइंट है this is equal to income divide by price of Y and this is equal to income divide by price of X. अब हम अज्यूम करते हैं कि प्राइस ऑफ एक्स और एक्स एक्सिस पे जिस तरह हमने एक्सप्रेस किया है कि यहाँ पे एप्पल्स हैं कि एप्पल्स की कीमत कम हो गई है, लेकिन उसके हाथ में जितनी इनकम मौजूद है, जो नॉमिनल इनकम है, वो वहीं की वहीं है। तो चूंकि अब इसकी कीमत कम हो गई है तो कम होने की वजह से वो बजट जो अगर यहाँ पे लग रहा था, अगर ये पहले पाँच रुपये अगर हम कहें और उससे यूनिट वो दस लेता था तो पचास रुपये, और अगर हम कहते हैं कि वो उसमें से कीमत चार रुपये हो गई है तो अब वो जो वो बची हुए पैसे हैं उसको एलोकेट करना चाहेगा। अब उसकी एलोकेशन के लिए वो क्या करता है कि वो उसी की एक अमाउंट बढ़ा के यहाँ तक आके और ख़रीदता है। तो अब जब price of Y remain same, तो अब उसकी अमाउंट में हम देखें तो इसी फार्मूले से चूंकि अब income divide by price of X two अगर मैं देखूं तो चूंकि ये कम हो गई है तो this will yield the point of X two and this X two will be greater than this X one.
और इसी फार्मूले से जब प्राइस ऑफ एक्स थ्री मज़ीद कम हो जाती है तो डिनोमिनेटर के कम होने से चूंकि न्यूमरेटर वही मौजूद है, तो अब जो amount purchased of X three है वो ज़्यादा होगी इस फॉर्म में कि X three will be more than X two, that will be more than X one. अब इन तीनों के मुताबिक अगर हम देखें तो तीन बजट लाइन उसके पास बन गई, और इन तीनों बजट लाइन के ऊपर जब हम उसका यूटिलिटी कर्व को इस फॉर्म में देखते हैं और उसकी यूटिलिटी कर्व के साथ ये उसका इक्विलिब्रियम पॉइंट बन रहा है और उसका एक ये इक्विलिब्रियम पॉइंट बन रहा है और एक उसका ये इक्विलिब्रियम पॉइंट बन रहा है। अब इन तीनों इक्विलिब्रियम पॉइंट्स के ऊपर अगर हम इसको डाउनवर्ड ड्रा इस फॉर्म में कर रहे हैं तो अगर हम देखें एक्स एक्सिस के ऊपर x one, x two, x three हमारी क्वांटिटीज ऑफ एप्पल ही एक्सप्रेस हो रही हैं, लेकिन वर्टिकल एक्सिस पे हमने इसी कमोडिटी यानी एप्पल की वो प्राइसेस जो यहाँ पे मौजूद हमने देखी थी कि price of X one, price of X two and price of X three, उससे रिस्पेक्टिव तीनों प्राइसेस को वर्टिकली वाई एक्सिस पे रख के हमने जब ड्रॉ किया तो चूंकि एक्स वन के लिए जो कीमत थी वो सबसे ज़्यादा थी, फिर सेकंड पॉइंट के लिए और ये थर्ड पॉइंट के लिए, तो ये वही कर्व और ग्राफ हैं जो हमने यहाँ पे देखा था कि ये सी, ये डी और ये ई, तो ये तीनों इनडिफरेंस कर्व का जो पॉइंट ऑफ टेंजेंसी था उन्हीं टेंजेंसी पॉइंट से जो कर्व हमने ड्रा करके डाउनवर्ड लेके आए और हमने उसको ड्रा किया। अब अगर हम इन तीनों पॉइंट्स को मिला देते हैं एंड बाय कनेक्टिंग दीज, तो अगर हम देखें तो ये रिलेशनशिप बनता है between the quantity demanded of that commodity and with respect to its price, तो it gives the demand curve. तो जो law of diminishing marginal utility वो भी अगर हम देखें तो हमारा इससे एक्सप्रेस हो रहा है और इसकी हेल्प से हम लॉ ऑफ डिमांड कर्व को भी ड्रा कर सकें।